दोस्तो बहुत ही खतरनाक है रोटी, अगर आप भी घर की बनी इसी तरह की रोटियां खाते हैं, तो आपकी मौत जल्दी हो सकती है, घर में बनी ऐसी रोटी भूल कर भी ना खाएं। दोस्तो ये बात एक दम सच है की रोटी खाने से ही व्यक्ती तरो ताजा रहता है और अपना पेट भढ़ता है, परन्तु इसके अलाबा रोटी में कई ऐसी बाते चुपी हुई हैं, जिसे हम ना जानकर गल्ती कर बैठते हैं, आपको बता दी, माना की रोटी में कई सारे पो दोस्तो नंबर बन, अपने शुरुआती दौर में कोई भी बच्चा जब रोटी नहीं खाता तो उसका जीबन बेकार हो सकता है, क्योंकि शुरुआती दौर में रोटी का सेबन करने से हजार गुना उर्जा प्राप्त होती है, इसलिए बच्चों का खान पान, रोटी खिला कर शुरुआत करें, हड्डियों को ताकत मिलेगी, दोस्तो नंबर टू, ताजी रोटी की अपेच्चा, बासी रोटी अधिक पॉस्टिक होती है, क्योंकि लंबे समय तक रखे रहने के कारण, इसमें जो बैक्टीरिया होते हैं, बेसेहत बनाने में लापकार रोटी सिद्ध होते हैं, वही जो लोग घंटो पसीना बहा कर अपनी बोडी बनाना चाहते हैं तो सुभा के समय दूद के साथ बासी रोटी अभश्य खाएं, बजन बढ़ता है, दोस्तो नंबर थ्री, जो ब्यक्ती रोटी नहीं खाता तो उसके शरीर में खून की कमी हो जाती है, रोटी हमेशा खाएं, दोस्तो नंबर फोर, जिस ब्यक्ती के जोडों में दर्द हमेशा रहता है, तो रोटी का साथ भूल कर भी ना छोड़ें, दोस्तो नंबर फाइब, शुगर का लेबल बनाए रखने के लिए रोटी हमेशा खाएं, रोटी खाने से का लेबल संतुलित रहता है, दोस्तो नंबर सिक्स, बिलड प्रेशर रहता है कंट्रोल में, बही पॉस्टिक तत्वों से भरपूर रोटी गरम गरम सबजी के साथ खाने से स्वाद बढ़ जाता है, दोस्तो नंबर सैबन, अगर आपके पेट में गैस बनती है, तो ऐसे मे आपको रोटी का सेबन नहीं छोड़ना चाहिए, रोटी खाने से कबज में आराम मिलता है, लेकिन तेल ना खाए, दोस्तो नंबर एट, जो ब्यक्ति हमेशा रोटी का सेबन करता हो, और तेल का सेबन ना के मातरा में करता हो, तो कैंसर जैसी, पत्री जैसी समस्या भी खतम हो जाती है, दोस्तो नंबर नाइन, पाचन शक्ति को मजबूत करती है रोटी, बहीं काम करने में भी उर्जा प्रदान करती है रोटी, रोटी का सेबन तो बनता है, दोस्तो अब बात करते है नंबर टैन, डॉक्टर्स की माने तो बारा घंटे से उपर की रखी हुई रोटी खाने पर कई लोगों की मौत भी हो चुकी है, क्योंकि लंबे समय की रखी रोटी में हजारों बैक्टिरिया पनब जाते हैं, इसलिए जाज परक करी रोटी का सेबन करें, जब भी आप बासी रोटी खाए तो रोटी को हलका सा तोड़ कर देखें, अगर उसके जाते हैं,